अब एक बार आज की रखमेंडेशन संहों लेते हैं कैसे में शौट कॉल्स बीण्कॉर्पोरेट करricular कर रहा है हमारे एक सिर्थ यपार्म ज़ाल के टरेद्फ रहा हैँ वह ही रेकमेंडेशन आपके लीए खिएरण बताएं आज अबывает क्या तो ठोल के साथ आ आधारे सब्सक्राइब प्रवकुत आधारे संग और यह कि अगे खान नंग आधार थे संग परेंगे। हम देख रहे हैं कि काफी तीन महीने से स्टॉक अंडर परफॉर्म है, 625-640 का एक क्लस्टर रेजिस्टंस था जिसको क्रॉस्ट नहीं कर रहा था। स्टॉक में अगर आप देखो कि तो डेली चाट में अच्छी का सी रैली आया सकती है, डेली चाट वापीस अदर हम देखे तो मोमेंटम इंडिकेटर भी बुली जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है, दो दिन पहले उसका प्रीविस रेकाउट भी रीटेस्ट हो चुका है, 649 के एक फार्मस्टोटिकल के शिराज जरूर आएगा, वो आप सको सनफार्मा कर रूप में मिल गया, आईया स्टीटी से रेल्वे काउंटर है, इस पर थोड़ा ध्यान रखेगा, ये एक ब्रेकाउट केंडिट भी है, विशाली आपके ट्रेड कौन से है, जी रेकमेंड करू झाए का 190, ए टेडिंग टागेट इस 205. अथा मोमें ट्रेड कर रहेगा, ऐल्या है, विशाली लूम डूरिंग थीज जरू न रहेगा, उन्या वन में गया, तूरी जिर्था एम्स्टिकल बाटन लेएगा, घॺो अच्छा वालियों, चाले वाल्या है तूर्म से हो गई इंडेक्स पर स्ट्राइजी इंडेक्स पर आउट्लुक हमारे एक्सपर्ट की तरफ से बटा हुआ तो कॉशस आउट्लुक मान कर आप चलें क्योंकि वीकली एक्सपारी है इस वक्त हो खरीदारी की तरफ पर नजरा है जिसमें फार्मा है जोमाटो जैसे स्टॉक से और साथ यू टिया एंसी जैसे एकांटर्स जिस पर खरीदारी की कॉल आती हुए हमारे साथ हमारी टेक्निकल पैनल पर कुश्ट भूरा भी जुड़गे उनका स्वागत करते हैं ग बैंक निफ्टी चवाल इस सजार के एहम सपोर्ट के लेवल के आसपासी ट्रेड करता हुआ आज के लिए स्टॉक स्पेसिफिक मौके तो बने ही बाजार में बताइए कौन से ट्रेड आइडिया स्पोट किया आपने सपोर्ट के पास हैं अगर थोड़ा सा आपको उन्हीं लेवल के आसपास से थोड़ा नीचे भी मिले तो भी आपको बाई करके चलना चाहिए निफ्टी पे 18600 का टागे 18400 स्टॉक लॉस बैंक निफ्टी इस बिकास ओरड़ी यह 3300 का जो एक हाई है वो मारने के बाद पिछले दो दिन दो से तीन सेशन में थोड़ा म्यूटेड रहा है कल 20 दे आपर सपोर्ट लेके फिर से रिबाउंड किया है विच मिन्स यहां पर मोमेंटम फिर से लोटता हुआ दिख रहा है तो 3300 के एक immediate target के लिए buy करें 3500 मेरा दूसरा positional target रहेगा 3100 का of stop loss लेके चलें दूसरा pick है Minda Corp, very similar story, stock अच्छा खासा एक uptrend में था अब एक positive bias के साथ consolidation है 285 का एक हलका सा resistance है which is not too far अगर आज opening में आपको उसके ऊपर भी मिल जाता है तब इसमें आप momentum लोटते हुए देखेंगे तो 295 के target के लिए Minda Corp buy करें 278 यह जो level है यह आपके लिए stop loss रहेगा तो अच्छा आपके लिए आपके लिए stop loss रहेगा